आप साप करते रहोगे और लोग कच्रा करते रहेंगे कि अरे कुछने होगा इस देश का अधे डिखा है हाँ हो सत्ता है बस थूढ़ी और सफाई करने पड़ेगी के से यह अपका खत आया है किसका है किसी भारत में भीजा है भारत हमारा गाव में तो कोई भारत है नहीं मैं किसी भारत को नहीं जानती है बड़ लूप शायद सदर प्रणाम चाहिद आप मुझे पहशानते नहीं हो पर मैं आपको जानता हूँ बहुत करीब से करीब आर कही जगह ओपर हम मिल भी चुके और हर मुलाकात एक याद बनती के याद है जब वह हमिश्रा की बीवी कांधी चौराय के सामने वाली दिवार पर जब आदमी थोख रहा था तब आपी ने तो उसे रोका था किसी दूसरे ने फेका हुआ कच्रा जब आपने उठा कर कच्रे के डिब्बे में डाला था तब मुझे बड़ा गर्ब महसूस हुआ था कि आज का नौजवान भी मेरी इतनी कदर करता है आपके बहुत ऐसाने मुझ पर नहीं तो बला कौन सो च्टा है इन चोटी-चोटी बातों के बारे में मैं शुक्र गुजारू आपका मेरी इतनी इज़द करने के लिए मैं शुक्र गुजारू मेरी तरक्की के खातिर आपके इस छोटे कदम के लिए मैं शुक्र गुजारू मुझे महान बनाने के लिए आपका प्रीय भारत सचबत बताओ मौन दादा मतलब मुझे नहीं लगता कि इतनी आसानी से मुबरको मौन दादा अरे अपना दिल साफ हो रहा है हाँ पर आओ रे थद देना बाकी ही अब कौन यह आपका ख़त आया है किसी भारत ने वेजा है